नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। समस्तीपुर से बेगूसराय यानी बरौनी एक नई रेल लाइन बनने जा रही है और इसके लिए सर्वे का काम पूरा हो गया है। जी हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे समस्तीपुर के हसनपुर से बेगूसराय के बरौनी के बीच नई रेल लाइन बनेगी और ये समस्तीपुर और बेगूसराय को एक नया रास्ता रेल मार्ग मिलने जाए मिलने जा रहा है। तो इस नई रेल लाइन का सर्वे का काम पूरा हो चुका है।
हो रहा है तो इससे ज़ाहिर हो रहा है कि इलेक्ट्रिफिकेशन का काम तेज गति से हो गया है।
बजट आकलन, बजट जो है वो आकलन कर लिया गया है और पूरा रेल रूट फाइनल कर दिया गया है, स्टेशन भी फाइनल कर लिया गया है सर्वे में।
अब यहाँ पर काम चल रहा है। तो ये ट्रेन है वो रवाना हो रही है और ये ट्रेन है स्वतंत्रता
तो अब उम्मीद यह है कि इसका फाइनल सर्वे होगा और जो नेक्स्ट बजट है उसमें पैसा मिलेगा।
ये आपको स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस जा रही है
तो ये पहली खबर ये जान लीजिए कि hasanpur barauni rail line का सर्वे का काम पूरा हो गया है और ये कांवड़ झील पक्षी विहार से होते हुए ये लाइन जाएगी।
इलेक्ट्रिक इंजन के साथ।
हालांकि झील को बचाने के लिए करीब तीन किलोमीटर दूर से ये गुजरेगी और चौदह सौ सत्तर करोड़ रुपए की इसमें लागत आने का अनुमान है और ये समस्तीपुर और बेगूसराय को इससे फ़ायदा होगा। और टोटल ये 45 किलोमीटर की नई रेल लाइन होगी जिसका काम सर्वे का काम हो गया और इसमें छोटे बड़े 43 रेलवे पुल बनाए जाने का प्रस्ताव है, जिसमें कि आपको बता दें कि कोई भी इसमें रेल गुमटी नहीं होगी, यानी या तो सबवे होगा या फिर रेल ओवरब्रिज होगा। तो इस तरीके से ये परियोजना आगे जाएगी। और आपको बता दें कि 20 सबवे जबकि दो रोड ओवरब्रिज के निर्माण का प्रस्ताव है, तो यानी कि बिल्कुल क्लियर होगी ये लाइन, कहीं कोई रुकावट नहीं होगी। अब ये लाइन समझ लीजिए बरौनी है, बरौनी से हसनपुर और ये झील है बीच में कांवड़ झील, और तीन किलोमीटर ये दूर से गुजरेगी। और इसमें गौरा स्टेशन होगा, जयरामपुर होगा, मझौल होगा, इसके बाद एक और स्टेशन इसके बीच में जय मंगला घाट होगा जो झील के पास होगी, उसके बाद एक गढ़पुरा होगा जो हसनपुर के पास होगा। तो इस तरीके से ये अहम स्टेशन होगा जो जिसमें बनाने का प्रस्ताव है इस लाइन में। तो ये रेल इन इलाकों से गुजरी नहीं है, तो इस वजह से इसका जो है फ़ायदा नए इलाकों से जब गुजरेगी तो फ़ायदा होगा। और साथ के साथ हसनपुर से बरौनी के बीच एक वैकल्पिक लाइन बनेगी, यानी कि समस्तीपुर और बेगूसराय के बीच एक वैकल्पिक लाइन बनेगी और वो फ़ायदा होगा असम के इलाकों को। वो कैसे होगा ये बता देते हैं आपको। बरौनी से ये हसनपुर लाइन हो गई, हसनपुर से ये सकरी जो निर्माणाधीन लाइन है, ये जब कंप्लीट होगी तो ये बरौनी से इसका सीधा कनेक्शन होगा सकरी, और सीधा फिर नॉर्थ ईस्ट से ये लाइन जुड़ जाएगी। अभी जो हसनपुर से लाइन आती है वो खगड़िया है, खगड़िया से सहरसा और इधर बेगूसराय होते हुए लाइन बनती है, और दूसरी तरफ समस्तीपुर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर ये लाइन चली जाती है। तो ये हसनपुर जो है बहुत ही आने वाले दिनों में बहुत इम्पोर्टेंट जंक्शन का स्वरूप लेगा। और ये बरौनी से जब जोड़ देगा तो फिर नॉर्थ ईस्ट से एक, एक बहुत ही शॉर्टकट कनेक्टिविटी हो जाएगी आने वाले दिनों में। तो इस तरीके से जो है ये दूरगामी सोच के साथ इसको जो है बनाया जा रहा है और उम्मीद है कि रेलवे जो है इसको आने वाले बजट में इसको प्राथमिकता के साथ शामिल कर लेगा। तो इस तरीके से ये इलाके के लिए जो दुरू इलाका है, झील के आसपास का इलाका है, वो रेल संपर्क से जुड़ जाएगा और बरौनी के लिए एक मेन लाइन कनेक्टिविटी जो है वो नॉर्थ ईस्ट की मिल जाएगी, जिससे कि शॉर्टकट रास्ता जो है वो आसानी से दक्षिण की तरफ चला जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं Darbhanga Rocks। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।